राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय 18 Moksha Sannyas Yogo का श्लोक 47 संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण श्रेय। श्रेय में श्र का मतलब हुआ श शंकर जी वाला आधा और र पूरा। पूरा अक्षर होता है उस पर मात्रा लगेगी तो र पर एक ही मात्रा रे, श्रेय। या के साथ आधा न यान, श्रेयान। आधे स के साथ व पूरा स्व, ध पूरा, मो के ऊपर आधा र ध के साथ करेंगे धर्मो, स्वधर्मो। विगुण, वी और गु दोनों मात्रा छोटी, लंबा नहीं खींचेंगे, ण में अ मिक्स करेंगे विगुण। ण में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, विगुण ह। पहला चरण रिपीट, श्रेयान स्वधर्मो विगुणः। दूसरा चरण पर, दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे पर, ध पूरा, माँ के ऊपर आधा र, ध के साथ करेंगे धर, माँ के साथ आधा त, धर्मात, आधे स के साथ व पूरा स्व, नु मात्रा के अंदर आधा श षटकोण वाला नुश और ठ पर ई की मात्रा ठी, स्वनुष्ठी, ता पूरे के साथ आधा त तात, स्वनुष्ठितात। दूसरा चरण रिपीट, परधर्मात् स्वनुष्ठितात्। पहला और दूसरा चरण साथ में, श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात्। तीसरा चरण आधे स के साथ व पूरा स्व, भा व में अ मिक्स करेंगे स्वभाव, नियत, य त दोनों अक्षर पूरी, दोनों में अ मिक्स करेंगे नियत। शब्द पूरा आने के बाद त पे अनुस्वार आधा म नियतम, क पूरा म के ऊपर आधा र, क के साथ कर, म में अ मिक्स करेंगे कर्म। तीसरा चरण फिर से स्वभाव नियतम कर्म। चौथा चरण कु, व के ऊपर आधा र, कु के साथ करेंगे कुर, व के साथ आधा न वन, कुर्वन। ना के बाद में जो लिखा उसका मतलब हुआ प आधा और न पूरा, तो ना के साथ आधा पर नाप, न पूरा उस पर ओ की मात्रा नोती, नाप नोती की मात्रा के अंदर आधा ल, किल, ब पर ई की मात्रा बी, किल बी, श षटकोण के साथ आधा म शम, किल बिषम। चौथा चरण रिपीट, कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषम। तीसरा और चौथा चरण साथ में, स्वभाव नियतम कर्म कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषम। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात्।
स्वभावनियतं कर्म कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषम्। एक बार फिर से, श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वभावनियतं कर्म कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषम्। अब हम इस श्लोक का अर्थ समझेंगे। इससे पिछले श्लोकों में हमने सुना था कि भगवान अर्जुन से कह रहे हैं कि अपने धर्म का पालन निष्काम भावपूर्वक प्रीतिपूर्वक करने पर सम्यक सिद्धि अर्थात परमात्मा को प्राप्त किया जा सकता है, क्योंकि जब हम सेवा के भाव से ये मानते हैं कि ये संपूर्ण संसार परमात्मा से ही व्याप्त है और हम सबकी उत्पत्ति परमात्मा से हुई है, तो जब हम उत्पत्ति परमात्मा से हुई है तो इस बात से हम सभी एक दूसरे के अपने हैं, और क्योंकि हम परमात्मा के अपने हैं, हम सब एक दूसरे के अपने ही हुए ना, क्योंकि जब हम सब परमात्मा के हैं तो हम सब एक दूसरे के हैं, हम सब अपने हैं। और ये संपूर्ण संसार परमात्मा से व्याप्त है, इसलिए परमात्मा को मानकर इस संसार में जो भी है उनकी निष्काम भावपूर्वक सेवा करने का भाव रखने का भगवान ने पिछले श्लोकों में बताया। अब भगवान क्या कह रहे हैं कि स्वाभाविक यानी जो सहज कर्म है उनको निष्काम भावपूर्वक और पूजा बुद्धि से करते हुए भी उसमें कभी कोई कमी ना रह जाए, कभी कोई कमी रह भी जाए तो उसमें साधक को हताश नहीं होना चाहिए। इसकी बात भगवान आगे आने वाले इन दो श्लोक सैंतालीस और अड़तालीस में बताएंगे। आज का श्लोक जो हमने सुना यह अध्याय तीन के श्लोक नंबर पैंतीस में इसके पहले और दूसरे चरण सेम टू सेम है। श्रेयान स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात्, वहाँ पर स्वधर्मे निधनम श्रेयः परधर्मो भयावहः, तीसरा और चौथा चरण ये था। यहाँ है स्वभाव नियतम कर्म कुर्वन् नाप्नोति किल्बिषम। ठीक है, पहले शब्दों के अनुसार अर्थ देखते हैं। श्रेयान श्रेष्ठ है, स्वधर्मो स्व यानी अपना, धर्मो धर्म तो अपना धर्म, स्व आगे विगुणः गुण रहित, परधर्मात् पर यानी दूसरा, धर्मात् यानी धर्म से, दूसरे धर्म से, आगे क्या है धर्मात् स्वनुष्ठितात् यानी अच्छी तरह अनुष्ठान किए हुए, स्वभाव नियतम यानी स्वभाव से नियत किए हुए, कर्म स्वधर्म रूप कर्म को, कुर्वन करता हुआ, नापनोति दो शब्दों में विभक्त होगा, न धन आपनोति, न यानी नहीं, आपनोति यानी प्राप्त होता है, तो न आपनोति यानी प्राप्त नहीं होता है, किसको, किलबिषम पाप को। पूरा अर्थ क्या निकला, अच्छी तरह अनुष्ठान किए हुए पर धर्म से गुण रहित अपना धर्म श्रेष्ठ है। कारण क्या, क्योंकि स्वभाव से नियत किए हुए स्वधर्म रूप कर्म को करता हुआ मनुष्य पाप को प्राप्त नहीं होता है। तो अर्थ तो हमने शब्दों के अनुसार देखा। अब इस अर्थ को थोड़ा सा और क्लियर करके समझेंगे कि भगवान ने बोला कि चाहे हमारा धर्म दूसरे धर्म से गुण रहित हो, मतलब गुणों में उसमें कमी हो दूसरे धर्म से, दूसरा धर्म को हम अधिक गुण वाला समझते हैं और अपने धर्म को कम गुण वाला, तो भी दूसरे धर्म से अपना धर्म श्रेष्ठ है। यही बात हमने बोली थी अध्याय तीन के पैंतीसवें श्लोक में, क्योंकि दूसरे धर्म से हमारा धर्म श्रेष्ठ है, इसलिए चाहे हमें अपने धर्म का पालन करते हुए मृत्यु का सामना क्यों ना करना पड़े, पर वह भी हमारे लिए कल्याणकारी ही है। इसलिए अपने धर्म को, अपने कर्म को छोड़ना श्रेष्ठ बात नहीं है। हमें अपने धर्म का निष्काम भावपूर्वक पालन करना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप जो भी हमारे लिए नियत किए गए हैं शास्त्रों में कर्म, जो हमारे स्वाभाविक कर्म हमने पिछले श्लोकों में देखे कि अगर आप ब्राह्मण या अगर आप वैश्य, आप क्षत्रिय और आप अगर शूद्र है, तो आपके क्या क्या कर्म होने चाहिए। उन कर्मों को करने से, क्योंकि वो अपना धर्म है, अपना कर्म है, उन कर्मों को करने पर मनुष्य कभी भी प्राप्त को प्राप्त कर ही नहीं सकता, क्योंकि जो अपने कर्तव्य कर्म का ठीक ठीक पालन करता है उसको पाप लगने का सवाल होता ही नहीं है। तो इस प्रकार कहने का तात्पर्य हो गया कि हमारे स्वभाव के अनुसार शास्त्र ने जिस भी वर्ण के लिए जिस जिस कर्म को करने की आज्ञा दी, उस उस कर्म को हमें अपने स्वार्थ और अभिमान का त्याग करके केवल निष्काम बनकर प्रीतिपूर्वक दूसरों के हित की दृष्टि से करने पर हम जो है उन हमको उस कर्म को करने का कभी भी कोई पाप नहीं लग सकता है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।